बहुत पुराने समय की बात है एक जंगल में चार सासी सांड रहते थे उनमें से हर एक का वजन और शक्ती बहुत अधिक था वे उन जंगल के नियौमों का पालन करते थे और अपने परिवार की देख भाल करते थे एक दिन जंगल में एक भयंकर शेर आ गया शेर बड़े भयानक रूप में चिलाया और कहा मुझे भूख लगी है मुझे खाने के लिए कोई मास चाहिए इस सुनते ही चार सांडों का हरिदय डर से भर गया लेकिन उनका सिर्फ सिर्फ डर से नहीं जुका पहला सांड बोला शेर भया हम चारों एक साथ तुम्हारे लिए मास लाएंगे दूसरा सांड उसकी बात को आगे बढ़ाते हुए हाँ हम सब मिलकर तुम्हारे लिए मास लेकर आएंगे तीसरा सांड भी उसके पीछे आया हम सब तुम्हारे लिए मास लाकर देंगे पर हमें केवल एक शर्ट पर है कौनसी शर्ट? शेर ने उत्साहित होकर पूछा शर्ट यह है कि तुम हमें एक एक करके खाओगे चौथा सांड ने कहा शेर ने मुसकान के साथ स्वीकार किया ठीक है मैं तुम्हारे लिए इंतजार करूँगा चारो सांड जंगल में घूमने लगे और वे मिलकर एक बड़े से एक मास लेकर आए वे शेर के सामने पहुँचे और पहले सांड ने अपना हिस्सा दिया शेर ने उसे खा गया और फिर दूसरे सांड को बुलाया इसी तरह चारो सांडो ने एक एक करके शेर को खाया और जब चौथा सांड बारी पर आया उसने शेर की आंखों में एक चाकु मारा शेर चलाया और गहरे दरार में गिर गया वह शेर ने सीखा की आलसी और हतियार बंदी करने वाले को कभी भी भयंकर अचानक घा तक नहीं मानना चाहिए और चारो सांडों ने सीखा कि जो सन्यम और साहस से दानशील होता है वह किसी भी मुश्किल को आसानी से पार कर सकता है